हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज मैं शेयर करने जा रही हूँ चावल के आटे से बनी मिठाई, जिसे चावल का मीठा पीठा या मीठे फरी भी कहते हैं। ये मिठाई बनाने में बहुत आसान है और इस मिठाई को हम थोड़ा ट्विस्ट देंगे जिससे मिठाई देखने में और भी सुंदर लगेगी। तो बिना घी मावा का इस्तेमाल किए ये मिठाई बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि यदि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरी और भी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। इस मिठाई को बनाने के लिए हम ले लेंगे एक कप चावल का आटा। तो मैंने यहाँ पर इस मेजरिंग कप से माप कर चावल का आटा लिया है। आप चाहें तो कोई भी कटोरी या ग्लास का इस्तेमाल कर सकते हैं सारे Ingredients को मापने के लिए। तो ये एक कप चावल का आटा है। अब चावल का आटा यदि आप घर पर बनाते हैं तो इस मिठाई का टेस्ट और भी अच्छा आएगा, नहीं तो आप रेडीमेड भी ले सकते हैं। तो चावल का आटा बनाने के लिए आप क्या करें कि चावल ले लें, कोई भी आप बासमती या नॉर्मल चावल ले सकते हैं। चावल को तीन से चार घंटे के लिए पानी में भिगो दें। जब वो भीग कर सफ़ेद हो जाएं तब उनमें से पानी निकाल दें और उन्हें एक कॉटन के कपड़े पर धूप में सुखा दें। तो चावलों को हमें अच्छे से सुखाना है ताकि उसकी नमी चली जाए। और जब चावल अच्छे से सूख जाएं तब उन्हें मिक्सी में पीस लें और उन्हें छानते हुए निकाल लें ताकि कोई भी एक्स्ट्रा चंक्स रह गई हों चावल के तो वो भी निकल जाएं। तो इससे बहुत ही आसानी से हम घर पर ही चावल का आटा तैयार कर सकते हैं और रेडीमेड आटे के बजाय घर का बना चावल का आटा और भी ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो चलिए अब हम बाकी के Ingredients भी देख लेते हैं। तो इसके साथ साथ ही हम कप को माप कर ही एक कप ले लेंगे दूध। दूध के बजाय आप पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। साथ ही अपने मीठेपन के हिसाब से चीनी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधा कप चीनी ली है और इस मिठाई के टेस्ट को और भी बढ़ाने के लिए हम ले लेंगे ये Desiccated Coconut Powder, जिसे सूखा नारियल का बूरा भी कहते हैं। तो आधा कप ही हम ये नारियल का पाउडर ले लेंगे। अब हम एक पैन ले लेंगे और गैस का फ्लेम ऑन करते हैं और इस पैन में सबसे पहले हम दूध डालेंगे। दूध को अच्छे से गर्म होने देते हैं। यहाँ पर यदि आप दूध को अच्छा गाढ़ा करके इस्तेमाल करेंगे तो टेस्ट और भी अच्छा आएगा। यदि आप दूध को गाढ़ा करना चाहते हैं तो दूध की मात्रा को बढ़ा दें और जब वो एक कप बच जाए तब आगे की प्रोसेस करें। तो दूध को हमने गर्म कर लिया है और जब दूध गर्म हो जाए तब हम चीनी इसके अंदर डाल देंगे। तो चीनी भी इसके अंदर मेल्ट हो जाएगी। चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है तो जो सूखा नारियल का पाउडर हमने लिया था वो इसके अंदर डाल देते हैं। मिक्स कर लेते हैं इसे।
तो दूध को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब इसके अंदर हम चावल का आटा भी डाल देंगे और फ्लेवर के लिए हम इसमें एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे। आपको पसंद हो तो आप यूज़ करें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। अब दूध के अंदर चावल के आटे को काफ़ी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब क्योंकि ये चावल का आटा है तो जैसे ही दूध के अंदर ये अब्सॉर्ब होगा, काफ़ी मिश्रण गाढ़ा हो जाएगा। तो हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं ताकि चावल का आटा है वो ढीला भी नहीं रहे और अच्छे से दूध को अब्सॉर्ब कर ले। यहाँ पर हमने Desiccated Coconut Powder का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इस मिठाई को बनाने के लिए यदि मिल्क पाउडर अवेलेबल हो तो आधा कप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। तो जब आप कोकोनट पाउडर इसके अंदर डालें तभी उसके अंदर मिल्क पाउडर ऐड कर दें। हम यहाँ पर चावल का मीठा पीठा तैयार कर रहे हैं, यानी मीठे फर्रे तैयार कर रहे हैं। इसी तरह से नमकीन पीठे भी बनाकर तैयार किए जाते हैं तो उसमें जो स्टफिंग वगैरह होती है वो नमकीन बनाई जाती है। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे या जब तक कि ये थोड़ा रूम टेम्परेचर पर ना आ जाए। तो लगभग 10-15 मिनट बाद हम चेक करेंगे। तो ये जो मिश्रण है अभी हल्का गर्म है, तो जब ये हल्का गर्म हो आप इजीली इसे इस तरह गूंद सकें, तब इसे इस तरह गूंदना स्टार्ट कर दें, क्योंकि जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो फिर इस तरह से डो नहीं बन पाएगा, सारा जो मिक्सचर है वो बिखर जाएगा। इस मिठाई को बनाने के भी कई तरीके होते हैं। इसके लिए चाशनी भी बनाई जाती है, तो चाशनी वाला मीठा पीठा भी बनता है। और इसी तरह से यदि आप गोल शेप इसे दें तो फिर इसमें आप स्टफिंग भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं अलग शेप दे रही हूँ जो देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। तो आटे को हमने अच्छे से नीड कर लिया है और जब इस तरह एक बॉल हम बनाकर देखेंगे तो देखिए इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आ रहे हैं, बॉल एकदम स्मूथ बनी है, यानी डो हमने अच्छे से बना लिया है। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेते हुए इसे शेप देंगे। तो आप गोल शेप भी दे सकते हैं जैसा कि मैंने बताया, इसमें स्टफिंग भी डाल सकते हैं नारियल वगैरह की, या फिर इस तरह से सिलेंड्रिकल शेप भी दे सकते हैं। तो ये भी बहुत ही आसानी से बन जाती है। और यदि आप चाहें तो इसे दूसरे शेप भी दे सकते हैं। तो इस तरह से ही एक गोल बॉल बना ली है और अब इसे हम सिलेंड्रिकल शेप देंगे। तो ये शेप हम थोड़ी लंबी देंगे, तो इसे एकदम पतला और लंबा कर लेते हैं। तो फ्लैट सरफेस पर इस तरह दोनों हाथों से करेंगे तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा। और अब हम इसे इस तरह घुमा देंगे, घुमाकर हम इसे पूरा रोल कर लेंगे। तो ये एक हमारी बहुत ही सुंदर सी और क्यूट सी डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाती है। इसे इस तरह से थोड़ा और प्रेस कर लेते हैं कॉर्नर्स पर, तो इससे क्या होगा कि जो लास्ट का कॉर्नर होगा वो भी आसानी से चिपक जाएगा। तो बाद में ये कॉर्नर हटेगा नहीं मिठाई का और मिठाई की शेप बिगड़ेगी नहीं। तो बस इसी तरह से सारी शेप बनाकर मैं तैयार कर लूँगी।
अब बारी आती है इनको स्टीम करने की। तो स्टीम करने के लिए कढ़ाई में हम डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। कढ़ाई के ऊपर हम एक स्टैंड रख देंगे या कोई कटोरी का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। बस पानी के नीचे टच नहीं होना चाहिए बर्तन। गैस का फ्लेम ऑन करके पानी को गर्म होने देते हैं। तब तक हम एक स्टीमर प्लेट या कोई भी नॉर्मल प्लेट आप ले सकते हैं जिसे घी से ग्रीस कर लेंगे। तो घी या तेल से ग्रीस कर लेंगे तो जो मिठाई बनेगी वो चिपकेगी नहीं। अब ये आधे पीसेस मैं इस स्टीमर प्लेट में रख देती हूँ और अब हम इसे स्टीम कर लेते हैं। पानी भी अच्छा गर्म हो गया है। इसे रखने के बाद हम जो ढक्कन इसका लेंगे उसे कॉटन के कपड़े से कवर करेंगे ताकि जो स्टीम के ऊपर पानी की बूंदें बने वो इस मिठाई के ऊपर ना गिरें। तो इसे 15 मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर स्टीम कर लेते हैं। तो 15 मिनट बाद आप देखेंगे मिठाई की जो साइज़ है वो थोड़ी बड़ी हो गई है। तो अब मिठाई को हम प्लेट में से निकाल लेते हैं क्योंकि इस स्टीमर प्लेट में बाकी पीसेस भी मुझे स्टीम करने हैं। तो सारे पीसेस मैंने इसी तरह से स्टीम करके तैयार कर लिए हैं। और अब इस मिठाई को और भी सुंदर बनाने के लिए मैं ले रही हूँ ये Desiccated Coconut Powder यानी सूखा नारियल का बूरा। तो अब हम क्या करेंगे, ये मिठाई के पीसेस इस नारियल के पाउडर में कोट कर लेंगे। तो बहुत ही अच्छी और सुंदर सी कोटिंग इसके ऊपर आ जाएगी। आप चाहें तो इस मिठाई में ड्राई फ्रूट्स का पाउडर या फिर कटे हुए ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया लग रही है। और अब इसे और भी सुंदर बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये एक पिस्ता का पीस भी इस पर रख देते हैं। तो इससे मिठाई देखने में और भी खूबसूरत लगेगी। तो लग रही है ना मिठाई देखने में भी बहुत सुंदर और बनाने में बहुत ही आसान। तो इस मिठाई का टेक्सचर भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये बाहर से जैसी लग रही है, देखने में अंदर से भी ठीक वैसी ही लगेगी, लेकिन जो पाउडर हमने डाला है उससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है और ये इस तरह की एकदम खस्ता सी मिठाई लगती है देखने में। और दोनों पीस मैंने आपको तोड़कर दिखाए हैं, ये बिल्कुल भी नरम नहीं है, बहुत ही अच्छे से स्पंजी से बने हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी घर पर करें ये मिठाई तैयार। और यदि रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ दें एक प्यारी सी मुस्कान। और आपके कमेंट्स का रहेगा मुझे बेसब्री से इंतज़ार। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए।